अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट Ainy Shah और आप देख रहे हैं WEEKEND SHINE with Ainy Shah। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मेरी दुआ है आप हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें, खुश रहें, आबाद रहें और इसी तरह हमारा शो देखते रहें जिसका नाम है WEEKEND SHINE with Ainy Shah। अच्छा, सबसे पहले मैं एक बात करूँगी, उसके बाद फिर मैं बहुत सारी बातें करूँगी। सबसे पहले मैं एक बात करूँगी कि आप हमें लाइव कॉल करना चाहें तो थोड़ी देर में आपकी टीवी स्क्रीन पर हमारे फ़ोन नंबर आ, आ जाएंगे और आप हमें लाइव कॉल कर सकेंगे। अच्छा, उसी के साथ रमज़ान भी शुरू होने वाले हैं और रमज़ान की तैयारियाँ तो काफ़ी दिनों से हर घर में शुरू हो चुकी हैं, यकीनन हमारे पास भी शुरू हो चुकी हैं। आप लोगों ने भी रमज़ान की तैयारियां कर ली होंगी। कुछ लोग रमज़ान के लिए घर की बहुत अच्छे से सफाई करते हैं क्योंकि इबादत सिर्फ एक जगह नहीं की जाती, रमज़ान में हर कमरे में आप कहीं भी जानमाज़ डाल के इबादत कर सकते हैं। तो लोग बड़ा पाक साफ़ करते हैं अपने घरों को, ये बड़ी अच्छी एक तैयारी होती है। फिर हम लोग राशन, एक्स्ट्रा चीज़ें, मज़े मज़े की मैक्रोनी भी बनाएंगे, आलू के समोसे, कीमे के समोसे, रोल और पता नहीं क्या चटपटी चीज़ें सारी सोच के रखी हुई होती है। वो भी मेरी प्यारी बहनें जो हैं उन्होंने वो भी तैयारियाँ कर ली होंगी, सारी चीज़ें बना के फ्रीज़ कर ली होंगी ताकि आसानी हो और उनको भी इबादत जो है उसका टाइम मिल सके। हमारी तरफ कौन सी तैयारियां शुरू हुई हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। मेरी तरफ तैयारियां ये कि मैंने शो के सारे <laughs> कपड़े पूरे करने हैं, मैंने अपने शो का सारा ये बताना है कि यार मतलब ये वाला टाइम किस टाइम मैं इस शो को दूंगी और कौन सा टाइम ये वाला होगा, कौन सा टाइम वो वाला होगा और कौन सा थोड़ा सा टाइम मेरी फैमिली का होगा, कुछ इस तरह से होता है ये वाली सारी चीज़ें। पर इस रमज़ान मैंने सोचा कि मैंने अपना वेट कम करना है। अब रोज़ा शुरू, रमज़ान का महीना नहीं हुआ, पर मैं ऑन एयर ये बात इसलिए कर रही हूँ कि जब रमज़ान के बाद मैं आपके सामने आऊँगी, रमज़ान में भी आऊँगी, पर रमज़ान के बाद जब मैं आपके सामने आऊँगी तो आप मुझे बताइएगा कि उस डाइट से मेरा वेट आया कम हुआ है, क्योंकि मैं एक डाइट करने जा रही हूँ, क्योंकि रोज़े रख के वो डाइट बड़ी ज़बरदस्त होती है, उसका भी आपको बताऊँगी। पर उससे पहले मैं डॉक्टर साहब को इन करूँगी और उसके बाद मैं वो सवाल करूँगी और आपको बताऊँगी। तो मैं अपना सफ़र रमज़ान से शुरू कर रही हूँ डाइट का। मैं चाहती हूँ मैं अपना वेट कम करूँ, क्योंकि मैंने अपनी लाइफ में एक चीज़ सीखी है कि आपको अपने आप से मोहब्बत होनी चाहिए। आपको दुनिया के लिए खूबसूरत नहीं लगना, आपको सबसे पहले अपने लिए खूबसूरत लगना है। तो जब मैं अपने आप को मिरर में देखती हूँ तो मुझे अपना आप बहुत अच्छा लगता है, पर कहीं ना कहीं मुझे फील होता है कि स्क्रीन पे मेरा वेट थोड़ा सा ओवर आता है, क्योंकि स्क्रीन पे हम थोड़ा वेट हमारा ज़्यादा होके आपके सामने आता है, क्योंकि हम स्क्रीन पे जब कैमरे के सामने आते हैं तो हमारा वेट ज़्यादा लगता है। नॉर्मल हम बहुत अच्छे लगते हैं, हमारा वेट इतना नहीं है, पर स्क्रीन के हिसाब से हम ज़्यादा आते हैं। तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना इस रमज़ान हम वज़न कम करते हैं। तो इस पर अब हम बात करेंगे, पर उससे पहले मैं डॉक्टर साहब को वेलकम करूंगी। हमारे साथ चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर आबिद हुसैन मिर्ज़ा साहब, उनको मैं वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं डॉक्टर साहब?
जी जी वालेकुम अस्सलाम। एवरग्रीन
अच्छा डॉक्टर साहब, मैंने स्टार्ट में बोला कि मैं आज एक डाइट पे बात करूंगी क्योंकि अच्छा कुदरती ये हुआ कि जब मुझे डाइट का शौक चढ़ा तो अल्लाह ने रमज़ान का महीना भी नज़दीक आ गया।
दे दिया।
वो एक डाइट का नाम बहुत ज़्यादा आपने सुना होगा और हो सकता है कुछ लोगों ने किया भी हो, pakistan में भी लोगों ने, खैर pakistan से बाहर भी लोगों ने किया और pakistan में भी किया। और मेरी कुछ एक आध फ्रेंड है जिसने किया और उसने बहुत कम किया अपना वेट, इंटरमिटेंट फास्टिंग। डॉक्टर साहब ये क्या है, इसे किस तरह से किया जाता है और आया वाकई इससे वेट कम होता है?
जी जी हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ देखिए, ये इंटरमिटेंट फास्टिंग का जो कंसेप्ट है, आ, ये मैं ये समझता हूँ कि 99% ये रमज़ान से इंस्पायरेशन है।
हम्म
ये रमज़ान से इंस्पायर हुए हैं पर्सनालिटी जो थी साइंटिस्ट हमारे, जिन्होंने ये मैनेज किया था, तो उन्होंने ये शेड्यूल दिया इंटरमिटेंट फास्टिंग का।
ठीक, हम्म ठीक, ठीक,
फास्टिंग का मतलब ये होता है कि आप बगैर खाने के रहें, बगैर, लेकिन रोज़े की बात ज़रा ये होता है कि आप पानी भी नहीं पीना है और आपने जो है डाइट जो है ऐसे करनी है कि कोई भी यानी स्मोकिंग भी आपने नहीं करना है।
बगैर का हम्म कुछ भी नहीं,
जबकि इंटरमिटेंट फास्टिंग में ये आप जो है थोड़ी मोटी फास्टिंग जो है वो ऐसी होती है कि खाना नहीं खाएं आप हैं, और आप जो है उसमें कुछ जूस फ्रूट ले लें बीच में अगर ज़रूरत पड़ रही है, आप स्मोकिंग वगैरह कर सकते हैं, हाँ पानी भी पी सकते हैं, कोई मना नहीं है, वो मना नहीं है, लेकिन जो हैवी डाइट है वो आप नहीं ले सकते।
एटलीस्ट पानी भी पी सकते हैं। हाँ, पर रोजे में नहीं, रोजे में नहीं। हाँ, हम्म
उसका जो कंसेप्ट है, टाइम शेड्यूल जो है वो तकरीबन सही है, पंद्रह से सोलह सोलह घंटे मिनिमम इंटरमिटेंट फास्टिंग होती है।
हम्म हम्म
अब अगर आप बारह घंटे करते हैं, अठारह घंटे करते हैं, वो वेरीज हो जाएगा जैसे जैसे आपको ज़रूरत पड़ती है।
हम्म
जैसे आपने देखा रमज़ान का कंसेप्ट होता है, गर्मियों में बढ़ती चली जाती है, हमारे रोज़े बड़े हो जाते हैं, सर्दियाँ हो जाती हैं, रोज़े हमारे कम हो जाते हैं, तो ये कंसेप्ट हमारे वहाँ भी है ना इसी तरह का।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन जो जो रोज़े का कंसेप्ट है अल्लाह ताला की तरफ से जो हुआ है वो बेहतरीन यानी लाइफ कंसेप्ट है। वो वो लाइफ कंसेप्ट जो है वो असल में वो एक स्टडी है, आपकी बॉडी की स्टडी है, आपकी नफ्स की स्टडी है, आपके जिस्म जां की स्टडी है, आपका लाइफ स्टाइल की स्टडी है।
हम्म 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 हम्म
यानी रोज़ा एक पूरा एक स्कूल है, एक रोज़ा पूरा कंसेप्ट जो देता है वो स्कूल ऑफ थॉट, आप स्कूल ऑफ बॉडी का पूरा प्रोवाइड करता है वो।
हम्म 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 नज्म ज़ब्त पे काम।
यानी इस तरह से जी हाँ, इतना बेहतरीन खुदा की तरफ से ये नाजिल हुआ है ये।
हम्म
हाँ, ये रोज़ा जब नहीं था, यानी ये तकरीबन दो हिजरी में आ, ये रोज़ा जो है वो हमारे पर फ़र्ज़ हुआ ये, आ, उसके साथ साथ हमारी लाइफ कंसेप्ट।
हम्म हम्म
लेकिन जो जो पहले के लोग थे, कुरान में मौजूद है कि हमने रोज़ा जैसे पहले के रोज़ों पर लोगों पर रखा गया था उस तरह का हमने ये रखा, तो ये रोज़े पहले से भी थे।
हम्म
अब ये इतना कंसेप्ट, अच्छा फिर ये पूरा महीना देखिए खुदा इससे चाहता क्या है, क्या कराना चाहता है आपको।
हम्म हम्म हम्म
अच्छा दूसरी तरफ आप आप जो है आप वेट रिडक्शन का आप कंसेप्ट देख लें, एक या दो दिन का कोई नहीं है, मिनिमम वन एक वन मंथ है।
हाँ, तीस दिन।
यानी अगर आप इंटरमिटेंट फास्टिंग करें या वैसे कोई और डाइटिंग चार्ट आप ले लें, शेड्यूल ले लें, तो वो भी मिनिमम वन महीना है, फोर वीक्स है।
हम्म। हाँ।
तो आप देखिए कि जो मिनिमम पीरियड है वो इस्लाम ने दिया आपको।
हाँ।
अगर मैक्सिमम तो बहुत दे देता है ना, आपको दो महीने देता था, छः महीने कह देता आपको।
हम्म।
अच्छा, बाद में ये भी कहा गया रसगुल्ला में कि ये महीने तो अपनी जगह है, लेकिन आप रोज़े की जो रिहर्सल है, स्टडी जो आप करते हैं, वो आप रजब से शुरू कर देते हैं।
ठीक।
हैं, रजब के महीना आ गया आपको, शबान का महीना आ गया और फिर वो रमज़ान आ गया महीना।
हम्म।
अच्छा, फिर यही नहीं है कि बल्कि ये भी कहा गया कि अगर आप रजब और रमज़ान से रखते हैं तो इससे बहुत सवाब मिलता है।
हम्म।
अच्छा, सवाब इसलिए कहते हैं कि मुसलमान को थोड़ी सी लालच दी गई है, ये कि आपको लालच ये दी गई कि आप अपना जो है वज़न कम हो जाएगा आपका, आपके सवाब को बहुत मिलेगा और आप बॉडी आपकी ठीक हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
अच्छा, फिर एक बात ये है कि एक घर में खाना बहुत है, फ़र्ज़ कर लो ना, हमारे आपके खाना दोपहर भी खा रहे हैं, शाम भी खा रहे हैं।
हम्म।
अब आपने एक बार ये सोचा कि अब मैंने सुबह ले लिया था, आज मेरा रोज़ा, ये दोपहर का खाना मैं किधर दूँ, रात को तो मुझे फ्रेश है।
हम्म। हम्म।
फिर आपने सोचा कि चलो किसी मुस्तहिक को दे दूँ, तो मुस्तहिकीन की जो इब्तिदा होती है वो आपके घर यानी बराबर से पड़ोसियों से शुरू होता है।
हम्म।
वो आपने देखा कि पड़ोसी वाले खाने ऐसा, भाई ज़रूरी नहीं है कि हम और आप अगर बहुत अमीर हैं तो हमारा पड़ोसी भी अमीर है, हैं?
हम्म। एग्जैक्टली।
मैंने ऐसे घराने देखे कि जब पता चला कि हम तो बहुत खुशी से खा पी रहे थे और जो पड़ोस में वो बेचारा खाली जो है रोज़ा ऐसा रखता, खाली पानी पिया रोज़ा रख लिया, और जब हमने मालूम हुआ कि वो इतना सफ़ेद पोश लोग थे कि बिल्कुल इनके बच्चे तक नहीं बताते थे कि ऐसा हो रहा है।
हम्म।
तो देखिए, हमें चाहिए कि हमें बाकायदा इंक्वायरी करें कि ये एक्सेस खाने हमें दूसरों को दें।
हम्म। हम्म।
ये है कंसेप्ट जो है रमज़ान का कंसेप्ट कि लोगों की मदद करना, दूसरे मुस्तहिकीन को आप जो है वो चीज़ें दे दें।
हम्म।
यहाँ तक कि यही नहीं है मुस्तहिकीन को कि आप सिर्फ खाना दे रहे हैं, आपको हर चीज़ का जो है आपको पास करना है।
हम्म।
यानी ऐसे कहते हैं एक तरह से ज़कात हो रही है आपके जिस्म की, आपको रोटी सालन खाना पीने के अलावा कपड़े भी देने हैं, आपने डोनेशन में आपने अपने कपड़ा भी देना है लोगों को, ये भी ज़कात भी है और ये भी आपके जो है वो जो आपकी हाँ, जो प्रैक्टिस हुई थी रोज़ा रखने की वो है ये।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
आपको अपने नफ्स को जो हर तरह से कंट्रोल में रखना है, ये असल में नफ्स है। असल में खाली सारी कहानी जो इस्लाम की डिपेंड करती है वो नफ्सियात पे होती है, वो नफ्स के ऊपर होती है। और नफ्स का कंट्रोल सिस्टम दो हैं, एक बुराई है, एक अच्छाई है।
हम्म।
अच्छाई अल्लाह की तरफ जाती है, बुराई का कंसेप्ट जो है वो शैतान की तरफ जाता है।
शैतान की तरफ जाए।
हमेशा नफ्स आपको नेगेटिव बताएगी, जबकि कंसेप्ट ये है कि इंसान का नेचर जो है, फितरत जो है वो इस्लाम की है, यानी फितरत जो है वो ईमान है आपका, लेकिन हम उससे हट जाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
एक बच्चा जो पैदा होता है वो फितरत पे जो पैदा होता है वो कभी भी जो है वो शैतान की नहीं जाता, शैतानियत की तरफ नहीं जाता।
हम्म।
सबसे पहले उसको अपने कायनात को देखता है, माँ को देखता है, घुमाता है, सब देखता है कि देखता है कि ये है कंसेप्ट का। वो फितरत जो है बच्चे की वो ईमान की तरफ जाती है, अल्लाह की तरफ जाती है। लेकिन जैसे बच्चे बड़े होते रखते हैं वो जो है नेगेटिव होता चले जाते हैं, नेगेटिविटी डेवलप होती है, वो शैतान का पहलू है।
हमें ये चाहिए कि हम जब रोज़े की बात करते हैं तो अगर ठीक है, एक कहते हैं ना कि भाई मज़हब इंसानियत है, वो लोग जो पूरी दुनिया में जिस वक्त चल रहा है वो इंसानियत चल रही है, ठीक है।
हम्म। इंसानियत चल रहा है।
अच्छा, इंसानियत तो अपना रहे हैं मगर इस्लाम को नहीं अपना रहे।
हम्म, बिल्कुल।
आपने देखा ना कितना एक अलमिया है ना, है?
हाँ।
आप देखिए कि अभी हर मुल्क अमेरिका चले जाएं, कनाडा चले जाएं, चाइना चले जाएं, इंसानियत जो है उनका दीन है, हर चीज़ की मदद कर रहे हैं।
हम्म।
और ये नहीं समझ रहे कि इंसानियत जो है वो सिखाई किसने, वो तो इस्लाम ने सिखाई है, आपके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई है, सबने, वो आले इब्राहीम की तरफ से चली आ रही है। तो आप ये भी तो देखें कि आपको जो इंसानियत सीख रहे हैं, देखिए इंसानियत को बनाने वाला, इंसानियत को स्टेबल करने वाला जो अल्लाह की ज़ात है उसको नहीं मान रहे आप, हैं।
हम्म। हम्म।
तो यही दो चीज़ें आ गई हैं। ये उन लोगों के लिए इंटरमिटेंट फास्टिंग आई गई थी जो जो मतलब बाहर के लोग जो थोड़े से नॉन मुस्लिम भी थे, वो वो ये ऐसा हो गया था कि उन्होंने रोज़े नहीं रखते।
हम्म।
उन्होंने कहा कि रोज़े तो हमने नहीं रखने, हमें आप ऐसा कोई कंसेप्ट दे दो कि हम जो है कुछ आसानी से कुछ पानी शानी भी पी लें, अपनी स्मोकिंग कर लें, कुछ जो पीने पाने की चीज़ें वो कर लें और हमारे वेट भी हमारा रिडक्शन हो जाए।
हाँ।
तो ये कंसेप्ट वाप आ गया। कहने लगा चलो ऐसा कर लो कि आप सोलह घंटे आपको फास्टिंग करनी है।
उसमें ग्लूकोज लेवल कम करना होता है आपको, वेट वेट कम करने के लिए।
जी हाँ, बिल्कुल
जब आप सारा दिन नहीं खाते तो वो ग्लूकोज लेवल कम कर, मैं बड़ी रिसर्च करती हूँ इस डाइट पे क्योंकि ये डाइट मुझे करनी थी और फिर रमज़ान में मेरे, मुझे ज़रूरी था कि मैं रमज़ान में करूँ क्योंकि एक तो रोज़े का भी सिलसिला होगा, एक वैसे ही आप में सब्र आया हुआ होता है क्योंकि रमज़ान में जो आपको सब्र होता है वो नॉर्मल डेज में आप डाइट करके सब्र नहीं कर सकते।
बिल्कुल
तो मैंने कहा ये बेस्ट महीना है कि आपने रोज़े भी रखने हैं, इबादत भी करनी है और आपकी डाइट भी हो जाएगी।
सही, आपने बिल्कुल अच्छी खूबसूरत बात कर दी, क्योंकि बात हम चल रही थी तो मैं अब इसी बात पे आ रहा था।
हाँ
रोज़ा सब्र का नाम है, समझे ना, यानी रोज़ा का जो चौथाई असर जो होता है एक तरह से वो आपके ईमान पे होता है और हाफ असर जो होता है वो सब्र का होता है।
जी। हम्म। हम्म।
यानी आप जब तक सब्र नहीं सीखेंगे रोज़ा नहीं रख सकते, समझे ना।
नहीं रख सकते।
तो सब्र का हमारे यहाँ बहुत मुकाम है, सब्र बहुत आला मुकाम रखता है।
हम्म।
सब्र के अंदर आपकी हर चीज़ आती है, उसमें रोज़ा, नमाज, ज़कात, महान इंसानियत के उसूल, ये सब सब्र के अंदर समझते हैं, समझ जाते हैं आपके।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सब्र जो है, अब डाइट का सब्र जब उस वक्त होगा जब आप अपनी सेहत पे ये देख लेंगे कि अगर मेरी सेहत पे कोई बुरा असर पड़ रहा है, फ़र्ज़ कर ले आपने देखा आप रोज़े थे, आपने कहा कि इस वक्त अगर मैंने पानी नहीं पिया तो मैं गिर जाऊंगा या मैं इस वक्त तो मैं तो बेहोश हो सकता हूँ, तो सब्र की इंतहा ये होगी कि आपके जहन में एकदम आएगा, एक, एक अच्छाई का एक फरिश्ता आएगा, वो आपसे कहेगा कि नहीं आप कभी नहीं गिरोगे, आप कुछ भी नहीं करोगे, अल्लाह आपको चाहता है, आप अल्लाह को चाहते हैं, आप जा करके देखिए आपको कुछ भी नहीं होगा।
हम्म। ये रोजा है।
एक अजीब किस्म की एक सब्र और ताकत, सब्र की ताकत डेवलप हो जाएगी और वो बड़े आराम से रोज़े चले जाएंगे।
हम्म।
बिल्कुल इसी तरह हुआ कि जब हमने ये सोचा, जब बहुत ज़्यादा गर्मियाँ पड़ी, बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ी, एक दफ़ा हुआ था तो शदीद गर्मी था, लोगों ने कहा अब रोज़े कल से नहीं रखेंगे, तो हमने कहा कि नहीं कल से तो रखना है, अब तो प्रैक्टिस हो गई है ना।
हम्म। जी बिल्कुल। हम्म। हम्म। हाँ बिल्कुल ऐसे ही।
मौला अली, हज़रत अली का करमल्लाह वजह, एक मरतबा पूछा गया कि आपको रोज़े कैसे लगते हैं, और तो आपने फरमाया कि मेरी ख्वाहिश है कि शदीद गर्मी हो और मैं रोज़ा रखूं।
सख्त गर्मी बिल्कुल।
तो आप ये देखें कि इसका मतलब क्या है कि आपकी बॉडी टॉलरेट कर सकती है।
हम्म।
आप अपनी बॉडी को तो आजमा के देखें।
हम्म।
हम आप हम लोग क्या करते हैं, अपने ही अपने आप को नहीं आजमाते। वो आपने बात शुरू में की थी, बड़ी खूबसूरत बात की थी कि आप अपने आप को ब्यूटी देखें, अपने आप की जो सिस्टम को देखें, उसमें ये बात आ रही है कि आप अपना ये तो देखें कि आपकी जो आपकी क्वालिटी क्या है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब आपकी क्वालिटी के समय आप अपने आप को पहचान लेंगे तो मैं समझता हूँ फिर आप बेहतरीन लाइफ गुजारते हैं आप। जी हाँ जी हाँ
बिल्कुल ऐसा ही है। और टीवी स्क्रीन पे आपके नंबर आ रहे हैं, आपने अगर लाइव कॉल करके इस डाइट के बारे में कुछ पूछना है, डॉक्टर साहब से कोई सवाल करना है, अगर कुछ लोग मेरी तरह चाहते हैं कि डाइट पे जाएं रमज़ान में, तो वो इस डाइट के बारे में ज़रूर सवाल कर सकते हैं और हमें कॉल कर सकते हैं। कॉल के लिए आपकी टीवी स्क्रीन पे हमारे फ़ोन नंबर आ रहे हैं। डॉक्टर साहब अब है जी सहरी, अब मुझे बताएं कि मैंने सहरी कैसे करनी है, क्योंकि नॉर्मल डेज़ में मतलब वैसे जब मैं डाइट पे नहीं होती तो मैं सहरी में खाती हूँ पराठा, और जो इफ्तार में सालन बनता है वो खाती हूँ, और साथ में चाय ज़रूर पीती हूँ।
हाँ। सही।
हालांकि गर्मी में भी रमज़ान आ रहे हैं काफ़ी अरसे से, पर फिर भी मैं लस्सी नहीं, मैं चाय पीती हूँ। तो मुझे बताएं कि हमें फिर इस डाइट में सहरी कैसी करनी होगी?
हाँ देखिए, अब ये कोइंसाइड कर जाता है इंटरमिटेंट फास्टिंग से, उसमें भी पंद्रह सोलह घंटे और ये रोज़ा भी आपका इतने घंटे का हो रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि सहरी से ही टाइम शुरू हो जाता है।
ठीक। हम्म। ए, हाँ बिल्कुल।
और सहरी जो होती है वो आपको एक अच्छा खाना है, आपको अच्छी डाइट खानी है।
हम्म। हाँ, मतलब कोई इसमें वो रोक टोक नहीं है, प्रोटीन ना लें, ये ना लें, कार्ब्स ना लें।
हाँ, आपको जितना बेहतर डाइट आप खा सकती हैं, खा सकती हैं, वो लेनी है आपको।
हम्म, ठीक है।
उसके बाद आपको कम से कम बारह पंद्रह घंटे कुछ भी नहीं लेना, पानी भी नहीं लेना, कोई और भी चीज़, कोई ऐसी चीज़ नहीं लेना।
हम्म।
अच्छा, ये कहीं कंसेप्ट नहीं है रमज़ानों में या इंटरमिटेंट डाइट के फास्टिंग के कंसेप्ट कि अगर आप फास्टिंग में हैं या आप रोज़े से हैं, आप जैसे आप आराम करने ज़्यादा आए बस नमाज पढ़ी इसका सो गए तो शाम को उठ रहे हैं आप, ऐसा नहीं है।
हम्म हम्म। नहीं डॉक्टर साहब, हमारी लाइफ में आराम नहीं है।
आपको वर्किंग करनी है। हाँ वही ना, आपको वर्किंग करनी है, तो सहरी जो है आपको अच्छी करनी है, जितनी बेहतर कर सकते हैं आप करें।
अच्छी करनी, ठीक है।
इसके बाद फिर वो पूरा आपका पूरा दिन में रिजॉल्व हो जाएगी सारी चीज़ें, हर चीज़ लेता है, ईच एंड एवरीथिंग
अच्छा डॉक्टर साहब, दूध भी पी सकते हैं ताकि आया आपकी, क्योंकि अब वेट जब कम होता है तो आपका जो है आपकी स्किन सबसे ज्यादा स्किन पे फर्क पड़ता है, तो दूध भी पी सकते हैं सहरी में?
आप हर चीज़ ले सकती हैं। और तीन चीज़ें मैं बता दूं कि लाजमी कोशिश करें, जो रोज़ेदार है, जो रोज़ा रखना चाहता है, उसमें दूध है, अंडा है और कोई भी मीट है, ये आप लाजमी लें सहरी में।
हाँ। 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 ठीक है।
तीनों चीज़ें हमारी ये जो है ये मैक्रो जो है ये बड़ी यानी बेहतर यानी मेजर डाइट कहलाती है हमारी, समझे ना।
मेजर ओके।
तो आपको ये चीज़ें ज़रूर लेनी है, बड़ी चीज़ें। बाकी दूध है जैसे कैल्शियम आ गया उसमें, और आप यहाँ तक कि इवन आप मशरूबात भी ले सकते हैं, हैं जैसे जूसेस वगैरह होते हैं बहुत से आपके पास है, आप वो भी ले सकते हैं।
हम्म
आप आप खाली पानी पीना नहीं चाहते हैं तो नहीं लें, आप जूस ले लें आप, लेकिन लिक्विड लेना ज़रूरी है।
हम्म
आपकी जो फास्टिंग होती है वो डाइट तो होती होती है, लेकिन डिहाइड्रेशन ज़्यादा हो जाती है, आपको लिक्विड ज़्यादा लेना पड़ता है आपको।
एग्जैक्ट। हम्म
लेकिन अगर आप ज़्यादा लिक्विड रात में लेंगे, आप सहरी में लेंगे तो आप खा नहीं सकते ज़्यादा हैं।
ऐसा ही है डॉक्टर साहब,
तो इसलिए कि बड़े एहतियात के साथ आप जो है ना आप डाइट भी लें, और वही चीज़ें जैसे आप रोज़ा खोलते हैं तो आप वो तकरीबन आप देखें कि बारह घंटे से ऊपर हो जाते हैं, बारह चौदह पंद्रह घंटे, उसके बाद आपकी डाइट खुल जाती है।
सारी चीज़ें, सारी चीज़। हम्म
वही बात है कि वो इंटरमिटेंट डाइट भी हो गई और रोज़ा भी हो गया।
हम्म अच्छा डॉक्टर साहब एक चीज़ मुझे और बताएं, जैसे हम लोग नॉर्मल डेज में तो इफ्तार में माशाल्लाह अल्लाह का बहुत करम होता है कि हमारे दस्तरखान भरे भरे हुए होते हैं, दही फुल्की हो गई, चना चाट, फ्रूट चाट, समोसे, पकोड़े और पता नहीं माशाल्लाह क्या क्या अल्लाह की दी हुई नेमतें मौजूद होती हैं।
या
पर अगर हम इस डाइट में तो हम अपना इफ्तार में कौन सी चीज़ों को आ, कट करेंगे कि ये हमारा वेट बढ़ाएंगे और हमारी डाइट को ख़राब करेंगे, हमें इफ्तार में ये चीज़ें नहीं लेनी।
हाँ, अफ्तार का कंसेप्ट तो देखिए ये कि सबसे पहले आपको तीन चीज़ें लॉस हुई थी, वेस्टर्न हुई, आपकी डाइट खत कम हुई थी तो आपको प्रोटीन लेनी है कोई तौर पे, कार्बोहाइड्रेट भी लेना है, और चूंकि पानी की डिहाइड्रेशन हो रही थी पानी से तो आपको कोई लिक्विड भी लेना है।
हम्म
इन चीज़ों में आपके पास ये ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत हैवी आपका दस्तरखाना होना चाहिए, सारे तरह तरह के राखम। मैं समझता हूँ कि अगर आप रसूल सल्लम का अगर आप देखें, उनकी लाइफ को देखें, तो आपने हमेशा सिंगल डिश को पसंद किया, एक डिश सिंगल।
एग्जैक्टली। हम्म
एक मरतबा आप गए, एक सहाबी के गए, दावत पे गए, तो उसने बहुत सारे खानों का एहतमाम किया हुआ था, तो आपने फरमाया कि ये खाने का एहतमाम ये कोई सवाब का बाइस नहीं है, ये है आप बहुत ज़्यादा आपको मुश्किल हो, बहुत ज़्यादा हो रही है तो आप दो डिश रख सकते हैं, मगर उन्होंने प्रीफर एक ही डिश को किया, सिंपल खाना।
हम्म हम्म हम्म
आप देखें ना, जब आप सिंपल खाने को आप रखेंगे तो वही चीज़ आपकी जो है डाइट जो है वही आपके वेट रिडक्शन में भी काम कर रही है, और फिर आपको सब्र सिखा रही है ना।
हम्म हम्म
आप इतनी चीज़ें रखे हुए आप इतनी नहीं खा रहे, आप कम खा रहे हैं, यही तो सब्र का लेसन है, यही तो रोज़े का जो है वो आपको जो है दर्द देता है आपको ये।
नहीं हम्म हाँ बिल्कुल।
तो इस तरह से आपको चलाना है। सबसे पहले आपने जो आपकी ख्वाहिश है, ख्वाहिश इंसानी जो है, ज़्यादा खाने की ख्वाहिश, ख्वाहिश ज़्यादा पीने की ख्वाहिश, उस पर सब्र करना है आपको।
हम्म <laughs> अच्छा नहीं, मेरा तो कुछ इफ्तार का कुछ इस तरह से कि मैंने पहले ही अपने घर पे कह दिया ना पकोड़े, ना समोसे, ना रोल, ना बाहर की ये इतनी चटपटी सारी चीज़ें आएंगी, बस दस्तरखान पे मुझे जो चाहिए फ्रूट चाट जिसमें चीनी बिल्कुल भी ना हो, सिर्फ कटा हुआ हो फ्रूट, और उसके साथ मैं नमाज पढ़ के खाना और एक खजूर, ये वाली मैं तो इफ्तार ये वाली इस दफ़ा सादा इफ्तार करने वाली हूँ।
<laughs>
और खाना भी ये नहीं कि बहुत दो तीन रोटियां, लिमिटेड।
हाँ।
मैं वैसे भी खाना कम ही खाती हूँ, पर शायद कुछ काट ऐसी है माशाल्लाह के कम खा के भी मैं इतनी सेहतमंद हो जाती हूँ। फिर मेरी हाइट भी ऐसी है कि खैर मुझे मुझे तो देख के सब ये कहते हैं कि तुम्हारी हाइट अच्छी है तो तुम तो बहुत अच्छी लगती हो, पर मुझे ऐसा लगता है कि नहीं, मुझे थोड़ा वेट कम करना है स्क्रीन की वजह से, ज़रा शौक आ रहा है।
सही। हम्म।
मैं एक बार पतली होके ना अपने आप को देखना चाहती हूँ और आप भी मुझे बताइएगा कि मैं कैसी लग रही हूँ। अगर मैं अच्छी लगी तो मैं उसको जारी रखूँगी और अगर मैं अच्छी नहीं लगी तो फिर छोड़ दूंगी, क्योंकि आपको खुद भी अच्छा लगना चाहिए और लोगों को भी आप अच्छे लगे, ऐसा ना हो कि सिर्फ खुद को अच्छे लग रहे हैं।
सही। बिल्कुल।
तो इसी के साथ हम लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
हम्म।
Welcome back जी नाजरीन, हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं और आप देख रहे हैं हमारा show weekend shine with Ainy Shah. पता नहीं आज मैं अपने आप को बड़ी अच्छी अच्छी लग रही हूँ, अब मैं अच्छी लग रही हूँ कि नहीं लग रही, लाइव कॉल करके ज़रूर बताएं। लाइव कॉल करने के लिए आपकी टीवी स्क्रीन पे हमारे फ़ोन नंबर आ रहे हैं, वो उस पर आप हमें लाइव कॉल करें। पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, मेरा बड़ा प्रॉब्लम है, मुझे नहीं पता कि आप लोगों का भी है कि आप भी अपनी तारीफ़ करते हैं। अगर करते हैं तो आज ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मेरे घर में डॉक्टर साहब, मेरे घर वालों को बड़ा एक गिला है कि मैं अपनी तारीफ बहुत करती हूँ, मतलब मैं बाहर जाके दुनिया के सामने नहीं करती हूँ, पर मैं अपने घर में अपनी बड़ी तारीफ करती हूँ कि हाँ मेरे बाल कितने अच्छे हो गए हैं, मैं कितनी अच्छी लग रही हूँ, मैं तैयार होके कितनी अच्छी लग रही हूँ।
हाँ, करनी चाहिए। ये एक बहुत ही साइकोलॉजिकल इन्फ्लुएंस होता है बॉडी के ऊपर।
हाँ। हम्म। हम्म।
और मैं भी यूजुअली ये कहता हूँ कि जो पेशेंट मेरे पास आते हैं, पेशेंट के हवाले से, और वो आके कहते हैं कि सर देखिएगा, अगर बूढ़ी माँ है, कहते हैं देखिए ये बहुत कमज़ोर होती जा रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा वाइफ है तो शोर कह रहे हैं कि सर ये बड़ी कमज़ोर सी हो रही है, और वाइफ कह रही है तो सर ये बड़े कमज़ोर से हो रहे हैं।
हम्म।
तो वो तो ठीक है कि इलाज के हद तक कि जो आप डायग्नोज कर रहे हैं वो आप दे रहे हैं, लेकिन उनको जब जब मुझे वो दोबारा आते हैं मेरे पास मेडिसिन चेक करवाने, तो उनसे कहा जाता है कि देखो भाई ये लफ्ज़ आप जो कर रहे हो ये घर में इस्तेमाल नहीं करोगे।
सही। हम्म। हम्म।
अगर वो वाइफ है तो ये नहीं कहोगे भाई तुम बहुत कमज़ोर लग रही हो, ये क्या हो रहा है वो क्या हो रहा है, तो उससे क्या होगा वो वाकई कमज़ोर हो जाएगी, है ना।
कमजोर हो रही है। हम्म।
अगर माँ कमज़ोर है घर में तो कहना हाँ तो आप प्यारी हो जाएंगी, आप प्यारी हो जाएंगे, हाँ बिल्कुल ऐसा होता है।
मतलब मैं कह रही हूँ कि मैं बहुत प्यारी हूँ तो मैं प्यारी हो जाऊंगी। <laughs> डॉक्टर क्या बात है डॉक्टर साहब, मतलब शख्सियत पे असर होता है।
और यही वजह है कि आईना आप ज़्यादा देखना, जो लोग आईना ज़्यादा देखते हैं वो ज़्यादा खूबसूरत होते हैं, खुशबाश होते हैं, बेहतरीन उनका जो है मिलन होता है, उनकी जो रख रखाव, उनकी पर्सनालिटी, प्रेजेंटेशन, ये सब बेहतरीन हो जाती है।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
जो लोग अवॉइड करते हैं इन चीज़ों को, तो देखिए उनकी बॉडी, उनकी जो पर्सनालिटी भी अवॉइड हो जाती है।
हाँ, क्योंकि आप मिरर में अपने आप को देख के अपनी अपनी कमियां खुद जज करते हैं ना।
तो आप कोशिश ये करें जी हाँ हाँ, तो वो आप जज करें ना, उसको बेहतर करेंगे आप बिल्कुल।
हाँ।
और अगर वेट करना है, अब इसमें जैसे हम देखते हैं कि आईना हम देख रहे हैं, तो इसमें आप एक छोटी वह भी मशीन होती है ना वजन करने की मशीन, वो भी मंगा लें आप ना, तो वो भी वेट करते रहा करें।
हम्म। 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 हम्म।
हर हफ्ते में दस दिन में एक मरतबा वेट होगा, तो फिर जो जिनका वेट कम है है ना, वो उनका वेट गेन होगा, बढ़ेगा, और जो बढ़ा है उनका वो वेट कम होंगे। तो ये एक घर में चेकअप है, बजाय इसके कि आप कहीं जा रही हैं और डॉक्टरों को बता रहे हैं, ये अपने घर में भी काम कर सकते हैं आप।
हम्म। अच्छा डॉक्टर साहब, अ- अगर हम हाइट पे बात करें कि हाइट के साथ आपका इतना वेट होना चाहिए, मैक्सिमम लड़कियां किस हाइट की होती होंगी? डॉक्टर साहब आपके पास तो बड़े पेशेंट आते हैं।
मैं मेरी जी हाँ, four point four point five four point four लड़कियाँ होती हैं, फोर पॉइंट फाइव से ऊपर नहीं होती हैं, हैं, और जिसकी हाइट ज़्यादा हो जाती है, सिक्स हो जाती है, वो तो <laughs> बहुत ज़्यादा हो जाता है लड़कियों में।
हाँ हाँ हाँ। डॉक्टर साहब मेरी फाइव सिक्स है।
आपके सिक्स है तो आपके सिक्स ज़्यादा है ये है, लेकिन आपका सिक्स के हिसाब से वेट भी ज़्यादा है ना आपका होगा।
<laughs> मेरी फाइव। हाँ। हम्म हम्म।
लेकिन अगर आप चाह रही हैं कि नहीं मेरा वेट के हिसाब थोड़ा वेट कम करें, तो आप थोड़ा ज़्यादा वेट नहीं, थोड़ा वेट करना पड़ेगा आपको ना, तो आप वेट लेते हैं, वो डाइट से ही आता है यूजुअली जो होता है।
कम। हम्म हम्म।
लेकिन बाकी तो लोग बीमार हो जाए तो उससे भी हो जाता है।
उससे भी डॉक्टर साहब हम बीमार से भी नहीं होते, हम जब बीमार होते हैं और चैनल पे आते हैं कि हम कल बीमार थे, तुम्हारी एक बड़ी करीबी शख्सियत यहाँ पे मौजूद है जो कहते हैं तुम्हें देख के लगता ही नहीं कि तुम कभी बीमार होती, मतलब मुंह ही ऐसा कि कभी बीमार लगते ही नहीं है हम लगते।
<laughs> हाँ। <laughs> बीमार नहीं लगते आप।
हाँ।
तो मतलब ये होता है कि देखिए बीमारी का जो कंसेप्ट मैंने कहा वो ये होता है कि डाइट नहीं खाई जाती, डाइट कम होती है।
हम्म हम्म।
आप देखें ज़रा सी बीमार हुए या दो दिन आपने ग़िज़ा कम के एकदम कमज़ोरी लगने लगती है।
कमजोर।
तो ये बात वाज़ेह है कि ये जो ग़िज़ा है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आपकी सेहत में, आपके मिजाज के होती है।
हम्म
और यही सब चीज़ें इनसे हमें, अगर आप रोज़े की तरफ चली जाती हैं तो फिर आपको इससे सब्र सीखना पड़ता है।
हम्म
आपको इसे देखना है कि देखिए बहुत से काम ऐसे भी होते हैं कि घर में पता लगा, हालांकि बहुत बहुत ज़्यादा आपके पास सहूलतें मौजूद हैं खाने पीने की सब है, लेकिन इत्तफाक है उस वक्त गैस नहीं आ रही है।
हाँ, हम्म हम्म हम्म।
देखिए ना, आजमाइशें होती हैं ना, आपको सब्र की आजमाइश करनी पड़ती है।
बिल्कुल।
अच्छा, आपने देखा कि खाना मौजूद है मगर पका नहीं सकते आप। अच्छा, बाहर निकले तो मालूम हुआ कोविड नाइन्टीन हुआ हुआ है, वो तो बाहर भी नहीं जा सकते आप।
हम्म हम्म
तो इस सूरत में आपको सब्र करना होगा। आप ये नहीं होगा आप आप बर्तन तोड़ रहे हैं और आप बेशुमार के मुझे हर सूरत में खाना चाहिए, समझे ना, ये नहीं।
हम्म
अल्लाह मियाँ सब्र सिखा, यहीं से आपकी ट्रेनिंग होती है।
हम्म
ये जो एक महीने के जो रोज़े हैं ये आपको पूरे साल की तरबियत करते हैं आपकी, समझे ना।
हम्म। बिल्कुल। हम्म
कम खाना, अच्छा खाना। देखिए हज़रत जाफ मौला हज़रत जाफ़र अलैहिस्सलाम का हमारे पास एक कौल आता है और उसमें कहता है कि अगर आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना है तो कम खाना है, सिंपल, समझे ना, बिल्कुल।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल। ऐसा।
अच्छा, मौला अली का भी है, एक हज़रत अली का भी है, उनका भी फरमान आता है और वो ये है कि अगर आपको अपनी ज़िंदगी बैलेंस करनी है, खूबसूरत करनी है, तो आपको तीन चीज़ों पे अमल करना होगा।
हम्म
कम खाना है आपने, कम सोना है और कम बोलना है।
हम्म।
इससे आपकी शख्सियत और पर्सनैलिटी बेहतर होगी। हर सूरत में जो है ये आपकी पर्सनैलिटी निकल के आएगी।
बयाना रवि रखनी चाहिए, मतलब हर चीज में, जरूरी नहीं कि सिर्फ जुबान के सिलसिला।
तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़िंदगी का रूल है होना चाहिए आपका रूल, आपका ज़िंदगी हो। कम खाएं, कम बोलें और कम सोएं, समझे ना, फिर आपकी तीनों चीज़ें हो जाती हैं।
हम्म
ये आप देखिए रमज़ान में तीनों चीज़ें हो रही हैं, हैं?
हम्म
आपको सुबह उठाया जा रहा है, हैं तो कम सो गए ना अभी आप दस बजे सोए आप चार पाँच घंटे बाद उठ गए सहरी के लिए हैं कम सो गए।
हम्म। हाँ बिल्कुल।
अच्छा उसके बाद कम बोलने बोलने का सवाल ही नहीं, इसलिए उसके बाद नमाज का टाइम आ गया, नमाज़ पढ़ रहे, ऑफिस चले गए।
हम्म।
आपकी ये हैबिट होना चाहिए कि आपको अपने जो खसूसियात है डिस्कस नहीं करें आप, है ना।
इतनी एनर्जी नहीं होती कि ज़्यादा बोले। हाँ हाँ।
उसके बाद ये सब चीज़ें हो गई हैं और कब जब रोज़े का टाइम हो रहा है और वो सब चीज़ें खानी है आपने तो उस पर कम खाना है आपने, समझे ना।
हाँ।
तो ये मैं समझता हूँ इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपकी लाइफ के लिए, यही सब है। इस्लाम की जितनी भी आप समझें कि जो अरकान है, इसमें रोज़ा है, आपका इबादत है, आपकी नमाज है, आपकी आप हज पे जा रहे हैं, आप ज़कात दे रहे हैं, आप खुम्स दे रहे हैं, इन सब चीज़ों में बेसिकली जो आपको जो दर्द दिया जा रहा है वो इंसानियत का ऐसा दर्द दिया जा रहा है। तो दूसरों का ख्याल रखें आप, दूसरों का ख्याल करें आप, ताकि अगर कोई ऐसा ना हो कि आपके घर में, यानी अच्छा मुआशरा वो होता है जिसमें कोई भूखा ना हो, भूखा ना सोए, किसी के पास कोई सेहत में कोई बीमार ना हो आपके आसपास, मैं ना आपके पास आसपास के लोग इतने हों कि वो उसके पास बेहतरीन सोने के सामान मौजूद हो, मगर वो अपना टाइम प्रॉपरली सोता हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये तो ये तमाम चीज़ें जो है एक अच्छे मुआशरे की दलील नहीं है, और यही हमको रमज़ान सिखाता है।
हम्म।
आपको रमज़ान आपकी ज़िंदगी को एक डिसिप्लिन सिखाता है।
ठीक है। बिल्कुल।
या
अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि अब तो हम इस डाइट पे, मैंने इफ्तार कर ली और मैंने तो इफ्तार में ही फ्रूट के साथ खाना खा लिया, अब फिर क्योंकि मेरा वही टाइम है कि मैंने खाना भी खा लिया और मैंने इफ्तार भी कर ली, और उसके बाद फिर से मैं डाइट पे हो गई, मैंने सिर्फ पानी पीना है सहरी तक, मतलब सहरी से फिर सहरी खानी है, मतलब मैंने फिर बीच में कुछ नहीं खाना।
सही हो गया, सही है।
पर जो लोग इफ्तार में खाने के बाद ग्यारह बारह बजे एक बार और खाना खाते हैं, ज़रा उनके लिए बताएं, ये ये कर सकते हैं कि नहीं कर सकते?
उनका वेट पे समझ कि अगर वो समझते हैं कि वेट कम होगा, इनका कभी वेट कम नहीं होगा, ये इनका रमज़ान में वेट बढ़ेगा ही बढ़ेगा।
हम्म।
आप ऐसे शख्सियात को देखेंगी और उनसे कहेंगे कि आपको आप रमज़ान से पहले अपना वेट कर लें और फिर रमज़ान के बाद उनका वेट बढ़ जाएगा।
हम्म। हम्म।
इसलिए कि आपने फास्टिंग ज़रूर की थी, आपने बारह घंटे चौदह घंटे, लेकिन उसके बाद जो आपके छः से आठ घंटे आपके पास थे उसमें आपने ओवरडोज ली है, ओवर डाइटिंग की है आपने, डाइट की है आपने, तो ये तो सही नहीं है, ये तो रूल सही नहीं है कि अभी आपने पेट भरा हुआ है फिर आपका, फिर आप उस पर खा लिया, फिर उस पर खा लिया आपने, तो ये सही नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
मेरा कहना यही है कि आप रोज़ा खोल लें और जैसे आप कह रहे हैं ये सही है, आप उस पर साथ ही कुछ खाना खा लें, आप थोड़ी फ्रूट लेके कुछ खाना खा लें, फिर उसके बाद फिर सहरी में करें आप, बीच में कोई फ्रूट जूस वगैरह वो आप ले सकते हैं, लिक्विड ले सकती हैं, पर उसके बाद हाँ, तो ये जो लोग लेंगे इनका वज़न लाजमी कम होगा, ये दो खाने वाले इनका वज़न काफ़ी कम होगा।
हम्म। या कोई दूध वगैरह पी सकते हैं क्योंकि डाइट में दूध भी बड़ा अच्छा होता है। हाँ।
लेकिन वो लोग देखिए, हम बहुत से लोग एज वाइज हैं, जिनकी थोड़े एज हो गई अब फोर्टी हो गए, उनके वेट ज़्यादा है।
हाँ, उनके वेट ज़्यादा।
अच्छा बच्चों में हमने यूजुअली देखा उनके वेट कम होते हैं ज़्यादातर, तो उनके लिए ये नहीं, उनके लिए तीनों दिन तीनों टाइम खाओ।
हाँ वो तो ज़्यादा से ज़्यादा खाओ।
हाँ हाँ, उनको आप डाइट दे दें, देखिए रोज़ा खोलने के बाद। लेकिन उन्हीं बच्चों को ये भी कहा जा रहा है कि आपने रोज़ा ज़रूर रखना है।
हम्म।
अच्छा, अगर आप पे फ़र्ज़ हो चुके हैं रोज़े तो आपको रोज़े ज़रूर रखने हैं।
रोज़े।
तो दिन में आप जो है वो अच्छा, ऐसे बच्चों की बड़ी खूबसूरत तरबियत हो जाती है।
हम्म।
अब रात में बच्चे खा रहे और दिन में बच्चे नहीं खा रहे, जबकि बच्चे बच्चे उनको अभी इतना ज़्यादा गुनाह कंसेप्ट का सवाब का और गुनाह का कंसेप्ट नहीं है उन लोगों के पास। सब उन्होंने इतना सुना है कि अम्मी अब्बा ने ये कह दिया, भाई ने कह दिया कि नहीं खाना है, सवाब मिलेगा। अब उनको नहीं पता सवाब क्या चीज़ है, लेकिन वो नहीं, वो सब्र से बैठे हुए हैं और फॉलो कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
एक तो वो अपने बड़ों को फॉलो कर रहे हैं, दूसरा ये हो रहा है उनका कि वो जो उनको कहा गया अभी कम खाने का सब्र सिखाया, वो सब्र उनके पास आ रहा है। तो बड़ी बड़ी समझे के मार्वलस तरबियत है ये ये जो रमज़ान के अंदर हम करते हैं और ये अल्लाह ताला की तरफ से हुई है ये।
हम्म।
और हम ये समझते हैं कि हमें तमाम चीज़ें, बल्कि आप ये देखें, अब रोज़ा तो अभी हमने एक ही चीज़ रखा ना, हमने खाने पीने पे तवज्जो रखी है ना अभी तो, तो हम कहते हैं इसको रोज़ा है। रोज़ा ये नहीं है। रोज़ा जैसे मैंने इशारा दिया था नफ्स का, आँखों का आँखों का रोज़ा, ज़ुबान का रोज़ा, ये तो बड़ी आपको मैं बताऊंगा कि बड़े बड़े मकूले और हदीस मौजूद हैं इस सिलसिले में कि आँख का रोज़ा होता है, कान का रोज़ा होता है।
बिल्कुल ऐसा ही है डॉक्टर साहब। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
कान का आपने कोई गलत बात सुननी नहीं है।
हम्म।
अच्छा, आपको आप देख रहे हैं, आपको आपकी नज़र आपकी ऐसे भी ना चले जाए कि आप नए महरम को देख लें और आपके देखिए नए महरम आप बाहर निकल लें, आपकी नज़र पड़ गई, तो वो तो एक अचानक है।
हाँ, वो एक अचानक पड़ गई।
हाँ
अब मतलब बंदा टिकटकी बांध के ना देखे ना, मतलब ऐसे कुछ लोग हमें भी मिलते हैं।
हाँ बिल्कुल, हाँ। अब टिक टिकी मान के देखने का मतलब क्या है कि आपके जहन में कोई गलत ख्याल आ गया, तो जब आपको गलत ख्याल आया तो आपने तो बार बार देखा।
एग्जैक्टली। हम्म।
अब बार बार देखने में ठीक है, उसमें बाज़ औक़ात होता है कि आप ये देखिए ना, मैं फ़र्ज़ कर मैं था, मैं एक दफ़ा प्लेन में जा रहा था, है ना, एक मुल्क में, तो मैंने देखा कि सामने की जो जो एक फीमेल बैठी हुई थी, मैं बार बार देख रहा हूँ, वो मेरी बहन से इतनी मिल रही थी, आप यकीन कीजिए कि मैं, मेरे साथ वाइफ थी, मैंने कहा यार देखो ये बिल्कुल नहीं मिल रही है, थोड़ी ये तो बिल्कुल वही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब ये भी हो सकता है कि देखिए वो कह रहे हैं कि ये क्यों देख रहा है मैं,
हाँ डॉक्टर साहब, ये मेरे साथ भी हुआ है और दो दिन पहले ही हुआ है कि मैं एक शो करने बाहर गई तो कोई मुझे बड़े गौर से देखे जाए, मतलब मुझे अपने आप में शर्म आना शुरू हो गई कि इतना फेस को क्यों देख रहे हैं, मैं कभी मुंह पे हाथ यहाँ रखूँ कभी यहाँ रखूँ।
हैं ना, हम्म <laughs>
तो थोड़ी देर बाद उन्होंने मोबाइल से तस्वीर निकाल के मेरे करीब आके कहा, देखिए मेरी मेरी भांजी से आप कितना मिलती हैं। जब मैंने देखा तो वाकई वो मतलब उसका फेस मुझसे मिलता था, तो मतलब गलत फहमी भी हो सकती है, तो मुझे उस टाइम गलत फहमी।
हाँ हाँ, तो मैंने कहा ना कि देखिए इन्नमा अमालो बिन्नियात, आपकी नीयतों का दारोमदार दिल पर है, आपकी नीयत पर, आपके सोच क्या कहती है आपकी, वो है सरकारी।
हम्म। हम्म।
हाँ, हम कहते हैं कि जो है, लेकिन यूजुअली जो आम जो हमारे यहाँ माशरे में चीज़ें पाई जाती हैं वो यही है कि अगर ऐसा भी है तो अब आप फिर भी नहीं देखें, आप हैं नज़र नीची करें आप समझ ना, तो ये रोज़े की अलामत है।
हाँ ऐसे बिल्कुल।
रोज़ा आपको शर्म व हया सिखाता है।
डॉक्टर साहब एक बात पे जरा मैं और बात करूंगी, हमारे पास आस पास कहीं ना कहीं आपके पास भी ऐसे लोग होंगे जो खुद तो रोजा रख लेते हैं और उनको ऐसा लगता है कि हमने रोजा रख के दुनिया वालों पे एहसान किया, हालांकि ऐसा नहीं है।
या
फिर उसके बाद वो एक दूसरी दूसरे मिशन पे निकल जाते हैं क्या यार देखें किसने रोज़ा नहीं रखा, और गलती से किसी ने ना रोज़ा रखा, मतलब अगर कोई औरत है तो उसके दस मामलात हैं, खुदा की तरफ से भी उसको छूट है कि कुछ ऐसे दिन आते हैं कि वो रोज़ा नहीं रख पाती, और अगर ऐसा किसी के साथ मामला होता है और अगर देख लिया जाए कि ओहो इसका रोज़ा नहीं है, फिर उसके ऊपर जो बातें और उसके ऊपर जो चीज़ें, मतलब ये रब का और उसके बंदे का मामला है या आपका मामला है जो आप बीच में बोलो, मतलब ऐसे लोग भी हमारे में पा, पास मौजूद होते हैं कि जो अगर किसी का देखते हैं ना रोज़ा नहीं है तो बस उसको जो क्रिटिसाइज करते हैं, मतलब दस लोगों में उसकी बातें करना और ये वाली चीज़ें करना, मुझे बताएं ये कोई ठीक चीज़ होती है?
असल में हमारे यहाँ अमर बिल मारूफ और नही मुनकर का गलत कंसेप्ट दिया जाता है।
हम्म।
हम ज़बरदस्ती को ले आते हैं बीच में, कहते भाई हमने जो है ज़बरदस्ती जो है नेकी का हुक्म देना है तो देना ही देना है, हमने भले कुछ भी हो जाए।
हाँ। हम्म।
और दूसरी बात ये कि हमने बुराई को रोकना है तो हम उसमें हमने तशद्दुद को भी लेके आना है बीच में।
हम्म।
तो इस्लाम ने यह कभी नहीं कहा।
हम्म।
आपको बहुत खूबसूरत तरीके से अखलाकियात के दायरे में सब्र और तहम्मुल से आपको इन पर अमल करना होता है। इनका कंसेप्ट क्लियर करना बड़ा ज़रूरी है।
हम्म।
आपको समझ आनी चाहिए कि अमर बिल मारूफ क्या चीज़ है, नही मुनकर क्या चीज़ है, फिर आप इन चीज़ों को लेके निकलते हैं।
हम्म।
मैं ये समझता हूँ कि अगर ये कंसेप्ट जो मैंने बताया ना कि आप कह रही हैं कि भाई वो जो है उस पर ज़बरदस्ती भी हो रही है, ये कंसेप्ट सिर्फ घर में आता है और मैं भी बच्चों के साथ हो सकता है, बाहर नहीं हो सकता ये।
हाँ। नहीं नहीं डॉक्टर साहब, मैं मेरा मेरे कहने का मकसद मेरे कहने का मकसद है कि जैसे हम कहीं भी मौजूद हैं, मैं अगर एक औरत की बात करूं, क्योंकि मैं खुद एक औरत हूं और औरत पूरे रोज़े तो रख ही नहीं सकती, कुछ मामलात ऐसे होते हैं जो सब समझदार और इशारा मेरा समझ सकते हैं।
हाँ,
अगर ऐसा कहीं है तो कुछ आपके आसपास लोग ऐसे होते हैं कि उनको थोड़ा सा सिर्फ पता चलना चाहिए कि आज इसका रोज़ा नहीं है। उन्होंने नहीं सोचना कि औरत है, पता नहीं इसकी कोई वजूहात है कि इसका रोज़ा नहीं है, पर उन्होंने चार लोगों में बैठ के गाना आज इसका रोज़ा नहीं है, ये रोज़ा नहीं रखती है, ये मसला है, ये मसला है। मतलब आपने रोज़ा रख के किसी की बुराई कर दी, किसी के बारे में चार लोगों में बुरा कह दी, तो मुझे बताएं कि आपको उस रोज़े के जो सवाब और सारी चीज़ें आप कर रहे हैं, जिस चीज़ के लिए आप रोज़ा रख रहे हैं, क्या आप उसमें कामयाब हुए हैं?
आप बिल्कुल सही कह रही हैं। देखिए, मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा था कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम का एक था कम बोलना, है ना।
हम्म।
तो इसकी हर चीज़ की अपनी अपनी वजाहत है, कम सोना, कम बोलना, समझ, हर चीज़ की अपनी एक वजाहत है।
हम्म।
और कम सोना, अब कम बोलने की ये है कि जब आपकी ज़ुबान कम बोलेगी तो आप किसी की कीमत भी कम करेंगे, और कि हो सकता है कि आप कीमत ना करें, चुगलखोरी आप नहीं करें, झूठ बयानी कम करें, इसलिए कहा गया है कि कम करना है, समझा।
हम्म। हम्म। कम करेंगे। हम्म। हम्म।
और रोज़े का पहला कंसेप्ट ही यही है कि आप अपनी ज़ुबान को महफूज रखें।
हम्म।
आपका रोज़ा, आपका मुसलमान आपकी ज़ुबान से महफूज रहे, आपके अमल से महफूज रहे, तो आपका अमल कामयाब होगा।
हम्म।
ये कभी नहीं है कि अगर किसी ने रोज़ा नहीं रखा या नमाज नहीं पढ़ी तो आप उसको जो है जाके तनकीद करें, ये कभी कोई ज़ेब नहीं देता। हाँ, ये हो सकता है कि इसी बात को आप अकेले में उससे मिल के बात कर सकते हैं कि भाई क्या हुआ, आज तुम्हारा रोज़ा नहीं था क्या, अच्छा अच्छा चलो कोई बात नहीं, कोई वजह हो गई होगी, आपने कहा नहीं नहीं कोई बात, आप अकेले में समझा सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये प्राइवेसी होती है।
आपको लोगों के सामने कहना, कोई भी आप जो अच्छाई कर रहे हैं वो बुराई में बदल जाएगी। तो कोशिश ये करनी चाहिए कि हम अगर हम कोई अमल करना चाहते हैं, नेक अमल करना चाहते हैं, यानी अमर मारूफ की बात करते हैं, अगर हम कोई नेकी का हुक्म दे रहे हैं, कोई बात कर रहे हैं, तो अगर हम पहले तो एक जनरली सबके लिए कर दें, लेकिन अगर हमने इंडिविजुअली किसी को निशाना बनाना है तो सबके सामने, लोगों के सामने वो बात बिल्कुल ज़ेब नहीं देती है।
एग्जैक्टली।
आप उसको हमेशा काइन में ले जाके, कोने पे ले जाके, कहीं साइड में, कहीं प्राइवेट सी पे जाके, प्राइवेट रूम में जाके उनको आप वहाँ बताएंगे कि भाई बेटा ये ये चीज़ें हो रही हैं, आपको ये देख लेना चाहिए, बाकी आपकी मर्ज़ी है।
हम्म।
तो ये तो सही है, नेकी का हुक्म इस तरह से।
हम्म।
लेकिन मैं समझता हूँ, जैसे मैंने कहा कि रोज़े के लिए रोज़ा हमारा बहुत ही अहम चीज़ है।
हम्म।
आप यही नहीं कि खाना पीना, खाना पीना का मतलब तो देखिए देखिए फिर अगर बात आ जाती है सख्त लहजे में कि देखिए जानवर भी तो यही करता है ना, है वो अपने सुबह खाया पिया, उठा, इधर का घूम फिर रहा है, काम किया उसने, फिर खा लिया, फिर सो गया।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो खाना पीना का अल्लाह ताला का मकसद कतई ये नहीं है कि आप खाना पीना खाएं, अपना काम करें, आगे नहीं जाएं।
हम्म।
उनका मकसद ये नहीं है कि आपको भूखा रखे, आपकी तरबियत करना है, आपकी तरबियत होगी, आपको नफ्स की कंट्रोल करना है अपने आप को, आपने अपने अच्छाइयों को लेके आना है, आपने माशरे में ऐसा माशरा डेवलप करना है जिसमें सब्र, तामुल और मोहब्बत के पेश आते हैं आप लोग। तो वो चीज़ें जब आप खुद सोचें कि जब आप एक दूसरे को अच्छी नज़र से देख रहे हैं, जब आप एक दूसरे को अच्छी नज़र से जो है अच्छे बातों से आप याद कर रहे हैं, आप जब उसका बात का ख्याल रख रहे हैं, एहतराम कर रहे हैं, तो वो माशरा तो अच्छा बनेगा ही बनेगा ना।
हम्म।
है ये तो नहीं हुआ कि माशरा जब भी किसी पे बेजा तनकीद होगी तो वहाँ करप्शन आएगा, वहाँ वो उस माशरे के अंदर जो है वो अनस्टेबिलिटी डेवलप हो जाएगी।
हम्म।
तो मैं ये कहता हूँ कि रोज़ा आपने ज़रूर रखना है, लेकिन अपने नफ्स को कंट्रोल करके करना है।
जी।
आपके साथ इतनी अच्छी हो कि जब आप ऑफिस में जा रहे हैं, अच्छा देखिए इसके अंदर ईमानदारी बहुत होनी चाहिए।
हम्म।
रोज़े के साथ ईमान ईमानदारी का कंसेप्ट बहुत अहम है।
अहम है।
हाँ, और ईमानदारी का कंसेप्ट जो है ये जब आप झूठ नहीं बोलेंगे जो होगा।
हम्म।
मिसाल के तौर पर आप एक सिंपल हमारे यहाँ जो वाक़यात होते हैं, वो काम पे ऑफिस चले गए, ऑफिस में बैठे हुए आपने देखा कि यार दो बजे छुट्टी थी, यार आज एक बजे निकल जाते हैं, चलो काम वाम तो कुछ नहीं यार ये, हाँ आपने कहा कि चलो यार आ जाए बॉस आ जाए, कह देना कि यार वो बस वो इधर उधर ये ज़रा बता देना, ये सारी चीज़ें रॉन्ग है।
हम्म। हम्म। आपने बेईमानी कर दी ना। हाँ।
आपको ड्यूटी करना है तो पूरी करना है, यही तो रोज़ा सिखा रहा है आपको, पंक्चुअलिटी।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या ऐसा होता है कि आपकी जो है सहरी का टाइम ख़त्म हो गया और आपका क्या चलो पाँच मिनट और खा लो, हैं?
हम्म, ऐसा बिल्कुल भी नहीं रोता।
क्या ऐसा होता है कि रोज़े का टाइम है नहीं और आप पाँच मिनट पहले खा लें?
हम्म।
नहीं होता है ना ऐसा।
हम्म, बिल्कुल।
तो आपको हर चीज़ अपनी जगह पंक्चुअलिटी से करनी है, समझे ना, अपने ऑफिस के काम में, बाहर के काम में, पढ़ाई के काम में। और ये हरगिज़ ना कीजिए कि आपने सहरी की नमाज़ पढ़ी सो गए तो रात को उठे, ये रोज़े नहीं माने जाते ऐसे। अल्लाह को इन रोज़ों की ज़रूरत नहीं है, समझे ना। आपको हर सूरत में माशरे में कांटेक्ट में रहना है, फिर जाके आपके रोज़े कबूल होंगे। अच्छा एक बात और भी है कि वो ये कि लोग लोगों ने रोज़ा रख लिया, नमाज़ नहीं पढ़ी, हैं।
हम्म।
अब वो कहते हैं कि साहब ये क्या बात हुई, हमने रोज़ नमाज रोज़ा तो रख लिया, हमें तो सवाब मिल गया, हमें तो अब रोज़े जो है नमाज का भी सवाब मिलेगा।
हम्म।
तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। ये ठीक है कि आपको रोज़े का सवाब मिलेगा, ये नहीं है कि नमाज नहीं पढ़ी तो रोज़े का सवाब कट गया, ऐसा नहीं है, मिलेगा।
हम्म।
लेकिन आपके साथ ये देखें ना, पहली शर्त नमाज है, उसके बाद रोज़ा है, सेकंड अरकान है ना।
एग्जैक्टली। हम्म।
पहला अरकान जो है, रुकन जो है आपका नमाज है, तो आपको पहले नमाज पढ़ना है, उसके बाद आपको रोज़े पे जाना है, फिर आप आगे जाएंगे ज़कात पे और दूसरी चीज़ों पे।
हम्म।
आपके इन दोनों को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। तो, <coughs> तो आपको चाहिए कि नमाज की पाबंदी के साथ रोज़ा रखें, तो आपका डिसिप्लिन आ जाएगा लाइफ के अंदर, और आपके इंशाअल्लाह ज़िंदगी जब आपके डिसिप्लिन आएगा तो आपके चेहरे पे नूरानियत आएगी, आपकी जो बॉडी है उसमें ऐसा तसलसल आएगा कि दूसरा देख के उसको इंस्पायर होगा, वो खुश होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपकी बॉडी ऐसी शक्ल इख्तियार कर लेगी कि लोगों के लिए खूबसूरती का बायस बन जाएगी, सुकून का बायस बन जाएगी। आप ये देखें, <coughs> हमारे वो हज़रात जो दीन के लोग हैं, दीनदार लोग हैं, जो वाकई जो दीन के पास कायम है, मैं रियल दीन पर लोगों की बात कर रहा हूँ। आप देखिए चेहरे ज़रूरी नहीं कि वाइट हो उनके, बहुत खूबसूरत हो, नूरानियत ऐसी होती है कि रौनक इतनी होती है कि आप उनके चेहरों को देखें, आप कहेंगे यार क्या बात है इनमें, समझे ना।
हाँ, रौनक होती है।
मैंने देखा है, मैंने अच्छा ये चीज़ें उस वक्त काम आती हैं जब इंसान का इंतकाल हो जाता है। इंतकाल के वक्त जो मुर्दे को आप देखेंगे, बाद मुर्दों को आपने देखा बड़ी नूरानियत होती है चेहरे पे, जबकि वो रियल लाइफ में इतने नहीं लगते थे। और बाद लोगों को आप देखेंगे कि जो रियल लाइफ में जो थे बहुत खूबसूरत थे, बाद में इतने खूबसूरत नहीं लग रहे थे, उनका अमल रिफ्लेक्शन कर जाता है पहाड़ी के ऊपर।
हाँ, ज़ाहिर है, दुनिया से जाने के बाद। हम्म। बिल्कुल, चेहरे पे आता है।
हमें अपनी ज़िंदगी को आगे बेहतर बनाना है, इन सब को चीज़ को देखना है, तो हमें आखिरत को बेहतर करना होगा। अपनी आखिरत बेहतर करने के लिए यही हम एक अपने रूल के तहत अपने नमाज, रोज़ा और दूसरे जितने भी अरकान है उनको पूरा करें, ईमानदारी से पूरा करें, जब जाके हम जो है ना इसके साथ इनका सबब बन सकते हैं, इनको जो है लेके अपना अमल अपनी ज़िंदगी के लिए बेहतर कर सकते हैं अपने आप को।
बिल्कुल बिल्कुल। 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 बिल्कुल डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब सेगमेंट का टाइम ख़त्म हो चुका है, बहुत बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ के लेके आए।
जी।
जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा show weekend shine with Ainy Shah. आप सोच रहे होंगे मैंने बड़ा कह दिया कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो अगर किसी ने रोज़ा नहीं रखा हुआ तो उस पर बात, उस पर तनकीद कि इसने रोज़ा नहीं रखा, और फिर चार छः लोगों में कहना, आ, ये चीज़ मैंने पिछले साल किसी एक इंसान में देखी तो मुझे बड़ा गुस्सा आया और मुझे बहुत बुरा लगा कि यार अगर किसी औरत ने रोज़ा नहीं रखा तो उसकी दस मसले हो सकते हैं, किसी मर्द को क्या हक है कि वो उसके लिए बोले कि रोज़ा नहीं रखा। अब ये बात इंसान अपने हस्बैंड से कह सकता है कि रोज़ा क्यों नहीं रखा, बाहर के मर्दों से तो नहीं कह सकते कि क्यों नहीं रोज़ा रखा। तो मुझे बड़ी बुरी लगी। तो आज मेरे देखने वालों से यही कहूँगी कि आप दुनिया को सुधारने ना निकलें, आप अपने आप को देखें कि आप पे जो फ़र्ज़ की गई हैं चीज़ें आप उसको पूरा करें, आप अपने आप में बेहतरी लाएँ, आप अपनी इसलाह करें, आप दुनिया के लिए ना करें, क्योंकि आपने अपनी कब्र में अपना जवाब देना, ना कि मेरा देना या किसी और का देना। तो अपना रखें बहुत ख्याल, लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद।